अरे ये मास्टर हमेशा हमसे ही क्या पूछता है? क्लास में आता नहीं है, सबसे पहले बोलता है, तुम बताओ तुम बताओ। बीच में बैठेंगे ही नहीं। ये मुंडी टेढ़ा करना चाहता ही नहीं है, साइड में बैठेंगे हम। जी मास्टर जी, अभी पढ़ते हैं। अरे ये क्या लिखा है? एक तो जब भी हमको कुछ भी देता है, हर हर चीज़ सब दे देता है। इतना बड़ा कोई शब्द होता है। ये क्या लिखा है? M O L E S T A T I O N मूले स्टेशन। ये साला कैसा वर्ड है? मूले स्टेशन। मास्टर जी, ये लिखा है मूले स्टेशन।
अरे चुप रहो तुम, जो मन में आता अंग्रेज़ी बोलता है। मूल स्टेशन, ये लिखा हुआ है मॉल स्टेशन।
अरे मास्टर जी, फिर ये क्या होता है?
अरे समझा रहे समझा रहे, वाक्य बना के समझा रहे तब समझोगे। मान लो तुम रास्ता पर जा रहे हो और किसी लड़की के साथ छेड़छाड़ कर रहे हो।
अरे हम क्या छेड़छाड़ करेंगे? हमारा चरित्र ऐसा थोड़ी ना है। हम लड़की नहीं छेड़ते हैं।
अरे मानने के लिए बोल रहे हैं।
अरे तो जब किया ही नहीं है तो माने का है?
अरे गधा कह रहे कि इमेजिन करके देखो।
अरे मास्टर जी, हम आपको बोले ना, हमको बार बार गधा नहीं बोला कीजिए। बार बार गधा क्या बोलते हैं हमको? और इमेजिन करना है ना तो खुद के बारे में कीजिए कि आप रास्ता पे जा रहे हो, लड़की छेड़ रहे
अच्छा ठीक है ठीक है, तुम ऐसे नहीं समझेगा, तुम गधा है। मान लो काला कद्दू तुम्हारी बेटी को छेड़ रहा है।
अरे ये क्या है हमारा बेटी को छेड़ेगा? मार के देह नहीं तोड़ देंगे।
अरे मानने के लिए बोल रहे भाई, काहे दिमाग खराब कर रहे हो?
अरे तो सब चीज़ हमारे ऊपर क्या मान रहे हैं आप? मेरा और मेरी बेटी के बारे में कुछ भी नहीं बोलिए और ना ही मानने के लिए बोलिए। दूसरा एग्ज़ाम्पल दीजिए।
अच्छा चलो चलो बताते हैं। मान लो एक लड़का मार्केट में जा रहा है और एक लड़की को छेड़ रहा है, उसी को बोलते मोलेस्टेशन। समझे? मोलेस्टेशन का मतलब क्या होता है?
हाँ हाँ समझ गए। एक लड़का मार्केट में जा रहा है और वो लड़की को छेड़ रहा है तो उसको मोलेस्टेशन बोलते हैं। लेकिन मास्टर जी यहाँ पे दो डाउट है। अगर लड़का मार्केट के जगह रेलवे स्टेशन में छेड़ रहा होगा लड़की को, तब क्या बोलेंगे? और हो सकता है कि वो एक लड़का नहीं, दो लड़का छेड़ रहा हो लड़की को, तब का अंग्रेज़ी क्या होगा ये भी बताइए, आधा अधूरा नहीं बताइए। और अगर लड़की लड़का को सामने से छेड़ रही हो, तब कौन सा अंग्रेज़ी का शब्द यूज़ करेंगे ये भी बताइए।
अरे गधा, छेड़खानी का मतलब होता है मोलेस्टेशन। छेड़खानी को अंग्रेज़ी में मोलेस्टेशन बोलते हैं, इतना भी नहीं समझ रहा है।
अरे तो आप ही तो उल्टा सीधा समझा रहे हैं, वाक्य बोल के दिखाएँगे और ये बोल के दिखाएँगे, सीधा सीधा शब्द नहीं बोलते हैं, इसका मतलब ये होता है फालतू का लंबा चौड़ा खींचते हैं। दूसरा शब्द बताइए।
अरे तो पढ़ो ना यार,
हाँ हाँ पढ़ते हैं मास्टर साहब, हैरासमेंट लिखा है।
इसका क्या मतलब होता है?
जो आप हमको देते हैं ना, वही इसका मतलब होता है।
अरे हम तुमको क्या देते हैं?
अरे कष्ट और क्या, हैरासमेंट का मतलब होता है कष्ट देना।
हाँ बढ़िया, हैरासमेंट का मतलब होता है कष्ट देना, परेशान करना। सही बोले। पता नहीं कैसे इस शब्द का मतलब तुमको बढ़िया से पता है।
पता नहीं होगा, रोज तो आप हमारे साथ वही कर रहे हैं।
चलो गोरा कद्दू, तीसरा शब्द पढ़ो, क्या लिखा है?
हाँ अब गोरा कद्दू फंसा है। ये सब तो बहुत हार्ड है, पढ़ने में नहीं आ रहा है। अब पता चलेगा ना, देखते हैं ये कैसे पढ़ता है। बहुत होशियार बनता है ना, अब पता चलेगा कितना अंग्रेज़ी आता है इसको।
मास्टर जी, इसको इंटीमिडेशन कहते हैं। इसका मतलब होता है डराना, धमकाना।
अरे ये क्या? ये तो आराम से पढ़ लिया और मतलब भी बता दिया। ये लगता है सही में बहुत अच्छा अंग्रेज़ी जानता है। ये तो लगता है हमसे भी आगे निकल जाएगा रे बाबा। हमको इससे पहले अंग्रेज़ी सीखना होगा।
हाँ शाबाश गोला कद्दू। सबसे भारी शब्द था ये, लेकिन तुम इसको आराम से पढ़ लिए और इसका मतलब ही समझा दिए। चलो काला कद्दू, चौथा शब्द तुम पढ़ोगे। बताओ क्या लिखा है और उसका मतलब क्या है?
अरे ये क्या लिखा है बे? मास्टर जी बोले गोरा कद्दू का शब्द सबसे भारी था। ये तो साला उससे भी भारी लग रहा है। डेली ब्रेटली ये क्या होता है डेली ब्रेटली मास्टर जी बोर्ड पर लिखा हुआ है डेली ब्रेटली
अरे इसको डेलिबरेटली नहीं बोलते हैं, डिलिबरेटली बोलते हैं। क्या मतलब हुआ इसका?
अरे मास्टर जी वो तो आप बताइएगा ना। हम तो सही से बोल भी नहीं पा रहे हैं। मतलब क्या बताएँगे? आप बताइए।
अरे तो आराम से बोलो ना, ऐसे बोल रहे हो जैसे लगता है तुम हमको पढ़ा रहे हो। चलो टकला, तुम बताओ क्या मतलब हुआ इसका?
अरे ये वापस हमसे पूछ रहा है मास्टर। मास्टर जी, ये जो आपका शब्द है ना, इसका कोई मतलब ही नहीं है। कहे कि जो शब्द है, ये शब्द लग रहा है हमको गलत है। इसमें एक अल्फ़ाबेट गलत है। वो जो टी नहीं है, उसको डी होना चाहिए। असल में यहाँ पे ये लिखा होगा, डेली ब्रेड ली मतलब डेली ब्रेड लो। इसका मतलब ये होगा, ये उल्टा सीधा शब्द लिखे है। वहाँ पे टी को हटा के डी लगा दीजिए।
अरे तुम अपना बकवास बंद रखो, तुमसे कुछ भी पूछते तुम बकवास करते हो।
अरे कुछ भी पूछिएगा तो बकवास ना करेंगे, बढ़िया चीज़ पूछिए ना।
चलो गोला कद्दू, तुम बताओ क्या मतलब हुआ इसका?
मास्टर जी, जानबूझकर।
अरे ये लगता है मास्टर गोला कद्दू से मिला हुआ है, सब आंसर इसको आता है। और जब सब कुछ इसको आता ही है तो ये अंग्रेज़ी सीखने का आया है। कुछ भी मास्टर जी इससे पूछते हैं, ये बता ही देता है। चाहे मास्टर बताए ना बताए, ही बता देता है। या तो मास्टर का इससे सेटिंग है, सब कुछ इसको पहले ही बता देता है, या तो ये ढेर होशियार है।
देखा तुम दोनों गधा, कैसे जवाब दे रहा है गोला कद्दू? इसीलिए कहते पढ़ाई करो, लेकिन तुम लोग को बकवास करने से फुर्सत मिले तब तो।
अरे तो मास्टर जी पढ़ाई करने आते हैं आपके यहाँ, बकवास नहीं करने आते हैं। नहीं आता तब ना पढ़ने आए हैं। लेकिन आप पढ़ाते कम है, पूछते ज़्यादा है। रोज आते हैं, ये बता वो बता, एक दिन भी आप सही से पढ़ाए है, पढ़ाएँगे तब ना बच्चा जवाब देगा। और हम तो एक जवाब दिए ना आपको, फिर भी आप हमको गधा बोल रहे हैं। काला कद्दू तो एक भी जवाब नहीं दिया, तो दोनों को गधा का बोल रहे हैं।
अच्छा तुम यही चाहता है ना कि तुमको और काला कद्दू को एक जैसा नहीं बोले। चलो तुम छोटा गधा है, काला कद्दू बड़ा गधा है, अब खुश?
अरे हम गधा नहीं है, बार बार उल्टा सीधा बोलते हैं। हम पहले ही बोल के रखे, हमको गधा नहीं बोला कीजिए। चलिए अब आगे पढ़ाइए।
अरे आगे पढ़ाइए क्या होता है, आगे पढ़ो, क्या लिखा हुआ है?
अरे तो हर चीज़ आप हमको क्यों बोलते हैं पढ़ने के लिए?
अरे तुम्ही को तो नहीं पढ़ने आ रहा है कुछ भी, तभी ना तुमको कह रहा है पढ़ने के लिए। घोड़ा कद्दू तो सही सही पढ़ के बता ही दे रहा है।
अरे तो काला कद्दू भी है ना, उसको भी बोलिए, हर चीज़ हमको क्या बोलते हैं?
अरे काला कद्दू अंग्रेज़ी नहीं सीखेगा तो तुम भी नहीं सीखेगा। तुम काला कद्दू को देख के अंग्रेज़ी सीखने आया है यहाँ पे कि अपना अंग्रेज़ी ठीक करने आया है। तुम अपने पे फोकस करो। एक तो मास्टर तुम्हारे ऊपर फोकस कर रहा है कि बच्चा को सिखाए, ऊपर से फोटा नहीं दिखा रहा है। उससे भी पूछेंगे, पहले तुम बताओ।
इस ससुरा मास्टर को लगता है पूरा अंग्रेज़ी हमारा ही ठीक करना है। चलो अब बोला है तो पढ़ लेते हैं।
अरे फिर ये कौन सा शब्द है भाई, पढ़ने में नहीं आ रहा है। एल आई टी ई ली टी अच्छा लिट्टी। उसके बाद क्या लिखा रे? R A L L Y R A double L Y rally litti rally. ये साला कौन शब्द सब है? लिट्टी राली और लिट्टी राली समझे में नहीं आता है। होगा कोई मतलब? मास्टर जी लिखा हुआ है लिट्टी राली।
ये लिट्टी डाली लिखा है।
हाँ तो आपको क्या लगता है? समोसा के बारे में लिखा है? लिट्टी के बारे में ही लिखा है वहाँ पे।
अरे ये लिखा है लिटरली सचमुच।
अरे तो हम कहाँ बोल रहे हैं मास्टर जी? आप झूठ में बोल रहे हैं। हम भी समझ रहे हैं कि आप सच बोल रहे हैं कि ये लिटरली लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है ये बताइए।
अरे इसका मतलब ही है सचमुच। चलो चलो काला कद्दू तुम पढ़ो दूसरा शब्द।
मास्टर जी ये लिखा है मेक शिफ्ट इसका मतलब होता है जुगाड़।
अरे वाह काला कद्दू, बढ़िया, शाबाश।
अरे साला, ये शब्द तो हम पहली बार सुने, लेकिन इस शब्द का मतलब काला कद्दू को भी आता है। हमको लगता है ये दोनों बेटा तेज हो रहा है। हमसे ज़्यादा सीख रहा लगता है अंग्रेज़ी ये लोग।
देखा, काला कद्दू भी जवाब दिया, भारी शब्द का जवाब दिया, तुम्हारे तरह। चलो आगे का शब्द पढ़ो।
अरे ले देखे हमसे ही बार बार पूछता है, इसको लगता है हमारा बेइज्जती करने में मज़ा आता है। लेकिन इसको ये नहीं मालूम है कि ये शब्द का मतलब हमको भी आता है। मास्टर साहब इसको स्नोबिस बोलते हैं और इसका मतलब होता है आप।
अरे पागल है क्या? इसका मतलब हम कैसे हो सकते हैं?
अरे आप है ना घमंडी, आपके लिए ये शब्द बना है लगता है।
अरे देंगे एक लाफा ना, मुँह तोड़ देंगे तुम्हारा, बकवास करता है गधा कहीं का। अंग्रेज़ी सीखना आता नाटक करने आता है तुम। चलो वर्ड मीनिंग सब हो गया, पढ़ लिया, समझ में आ गया सबको? अब चलो, इस साइड बोर्ड में जो पंक्चुएशन मार्क सब दिया हुआ है, उसको देख के बताओ, किस मार्क को क्या बोलते हैं।
अरे अभी क्या नया लेके आ गया मास्टर, अंग्रेज़ी सीखने आए यहाँ पे, ये बुंदा कोमा क्या लेके आ गया, दो दो बिंदी लगा दिया है।
चलो बताओ टकला मुँह क्या देख रहा है?
अरे इसमें बताना क्या है, पहला वाला दो बिंदी लिखे है, एक ऊपर एक नीचे। आप एक बिंदी भी लिखते हैं ना तो हम उसको बिंदी ही बोलते हैं। आप दो बिंदी लगाए हैं ताकि हम कंफ्यूज हो जाए, लेकिन हम कंफ्यूज होंगे नहीं, इतना अंग्रेज़ी तो हमको भी आता है मास्टर साहब।
अरे गधा, इसको बिंदी नहीं, कॉलन बोलते हैं। घुटना में तेल लगाओ तेल लगाओ।
अरे ये क्या बोला मास्टर जी, कोलन? ये क्या होता है? ये वही केमिकल तो नहीं है जिससे गाड़ी का शीशा वगैरह साफ़ किया जाता है।
अरे ये वो नहीं है, इस पंक्चुएशन मार्क को कोलन बोलते हैं। चलो चलो, दूसरा को क्या बोलते हैं, पढ़ के बताओ।
अरे यार इसमें पढ़ने जैसा है क्या जो इसको पढ़ के बताएँगे? इसको तो देख के बताएँगे ना। एक बिंदी लगा दिया, नीचे में कॉमा लगा दिया, इसमें है ही क्या? वो पहले वाला में दो बिंदी था, ऊपर और नीचे, उसको कोलन बोले। इसमें बिंदी है और नीचे एक तो डंडा खींच दिया है। ये उसका बड़ा भाई होगा, बड़ा कोलन मास्टर जी।
अरे बड़ा कोलन नहीं, सेमी कोलन बोलते हैं इसको।
अरे मास्टर जी जब सेम कोलन बोलते हैं तो अलग अलग डिज़ाइन क्यों है? एक ही जैसा होना चाहिए ना।
अरे सेम कोलन नहीं बोल रहे हैं, सेमी कोलन बोल रहे हैं।
अरे वही तो बोल रहे मास्टर जी। सेम कहाँ लग रहा है देखने में? अलग अलग है। बार बार सेमी कॉलन सेमी कॉलन बोल रहे हैं। ऐसे कैसे बोल रहे हैं आप?
अरे गधा, इसको सेमी कोलन बोलते हैं, S E M I C O L O N, समझे? सेमी कोलन।
ये तो मास्टर जी आप पता नहीं क्या क्या सिखा रहे हैं आज। हम जब अंग्रेज़ी में भाषण देंगे तभी काम आएगा क्या? बोलेंगे क्या? Public give me vote semi colon colon full stop. ये सब नहीं बोलेंगे हम। हमको अंग्रेज़ी स्पीकिंग सीखना था आपसे। क्या सिखा रहे ये सब?
अरे पागल, जब तुमको कोई लेटर वगैरह आएगा तो पढ़ोगे ना, पढ़ोगे तो समझोगे ना कि वहाँ पे यही बोलोगे, दो बिंदी, छोटा बिंदी, बड़ा बिंदी। वहाँ ऐसे पढ़ोगे तो मेरा बेइज्जती होगा, किस मास्टर से पढ़ के आया है।
अरे तो मास्टर जी, हम जब भाषण देंगे तो वहाँ पे क्या भाषण में हम कॉमा और फुल स्टॉप भी पढ़ेंगे? फुल स्टॉप वोट दीजिएगा, कॉमा, दूसरे को नहीं दीजिएगा सेमी कॉलन ऐसे थोड़ी ना पढ़ा जाता है।
अरे तुम पागल का पागल ही रहेगा, चुप रहो तुम। तुम बताओ गोला कद्दू।
अरे मास्टर जी थर्ड वाला को फुल स्टॉप बोलते हैं फोर्थ वाले को कॉमा बोलते हैं फिफ्थ वाले को स्लैश बोलते हैं, और सिक्स्थ वाले को हाइफन बोलते हैं, और सेवंथ वाले को क्वेश्चन मार्क बोलते हैं, और जो आठवां नंबर में लिखे है उसको कोटेशन मार्क बोलते हैं, और नौवा नंबर को एक्सक्लेमेशन मार्क बोलते हैं, और उसके बाद वाला को एलिप्सिस बोलते हैं, और उसके बाद वाला को स्क्वायर ब्रैकेट बोलते हैं, और उसके बाद वाला को कर्ली ब्रैकेट बोलते हैं, क्योंकि वो गोल डिज़ाइन में होता है।
अरे शाबाश गोला कद्दू, तुमसे हम एक पूछे तुम सब बता दिया, गर्व है हमको तुम पे। तुम जैसा छात्र हो तो मास्टर का नाम कभी नहीं डूबेगा, और इस गधा टकला के जैसा कोई भी छात्र होगा तो मास्टर का नाम उठने से पहले ही डूब जाएगा। सीखो गधा सीखो, छोटा बच्चा तुमसे अच्छा जानता है।
अरे तो आप हर बात हमको क्या बोलते हैं? काला कद्दू को नहीं बोलते हैं, वो भी तो नहीं जानता है।
अरे क्योंकि तुम स्कूलों के बाप की उम्र का है, उसके बाद भी तुमको कुछ नहीं आता है। कद्दूपुर का मंत्री तुम कैसे बन गया? ऐसा ही लगता मंत्री बनता है तो देश कैसे चलेगा, कैसे बढ़ेगा कद्दूपुर आगे? देश का तरक्की में तुम लोग फुल स्टॉप लगा देता है। कद्दूपुर वहीं का वहीं रह गया है। पढ़ो पढ़ो, पढ़ाई में ध्यान लगाओ। खाली इलेक्शन जीतने के बाद प्रचार करते हो। पढ़ो पढ़ो, पढ़ना चाहिए। पढ़ेगा कद्दूपुर तो बढ़ेगा कद्दूपुर। खुद तो पढ़ लो, गंवार कहीं का। चलो जाओ, निकलो कोचिंग से। अगला दिन आना सब पढ़ के जो सिखाए है।
अरे हाँ हाँ हम भी जा रहे हैं। हमको भी कोई शौक नहीं आपके साथ बैठ के फ़ोटो खिंचाने का। खाली बेइज्जती करते हैं। इतना देर में आप क्या पढ़ाए ये बताइए ना। खाली पूछ लिए सबसे। बोलते पढ़ाते हैं। पढ़ाते कम सीखते ज़्यादा है।
अरे अरे भागो भागो, बकवास करने आता है तुम, और कुछ नहीं आता है तुमको।